नमस्कार दोस्तों माई सिंपल टेरेस गार्डन यूट्व चैनल पर आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों वीडियो की सुरुआत करते हैं हम इन संदर संदर फोलों के साथ और यह मेरा वाइठी विस्वस का प्लांट है और यह प्लांट मैंने पिछले ही वर्स कटिंग से ग बड़ा हो गया है और आप इसमें फ्लावरिंग देख सकते हैं दोस्तों यह हमारा फार्म वाला गार्डन है और यहां अरहत के प्लांट लगे हुए हैं तो आज के वीडियो में आपको दिखाना चाहती हूं कि हमने अपने इस फार्म वाले गार्डन में कौन-कौन से प्ल मिलती रहे दोस्तों यहां आवला का पेंड लगा हुआ है और इसी हमने इसी वर्ट जुन के महने में लगाया था और अभी आप इसकी ग्रोध देख सकते हैं इसके जो ब्रांच है वो लेगी-लेगी से हो गया है और यहां पर पपिता का पेंड लगा हुआ है और अब इसम ही हमने जुन के महिने में ही लगाया था और आप देख सकते हैं इसकी ग्रोष काफी अच्छी हो रही है और इसके जो ब्रांच है वह काफी लंबे-लंबे हो गए हैं दोस्तों यहां देखिए यह मेरे पती देव हैं और इन्हें फूल वाले पौधों से ज्यादा फल दार पे है नीची का प्लांट और इस प्लांट को लगाय हुए भी डेड़वर्स हो चुके हैं लेकिन अभी तक इसमें किसी प्रकार का ग्रोष नहीं हो रहा था और अब की बार इसमें खुब अच्छी ग्रोष दिखाई दे रही है और यह पेड़ भी नीचे की ओर धुक रहा था इसलिए इसे भी डन्ने का सपोर्ट दे कर इसे रस्टी से बांधा गया है दोस्तों यह नीबू का पेड़ है और इसमें इंसेक्ट का अटैक बहुत ज़्यादा होता है और खार्म में होने के कारण हम इसकी ज़्यादा पेड़ नहीं कर पाते दोस्तों इसी गार्डन में यह देखे बड़ा सा आम का पेड़ और यह पेड़ काफी बड़ा और चायादार हो गया है और इसकी चाया में बैटकर हमें बहुत सुकुन मिलता है जर्मी की मौसम में इसमें खूब फल आते हैं दोस्तों इसी गार्डन में और भी बहुत सार आमके पेर लगे हुए हैं लेकिन वह अभी बहुत चोटे हैं दोस्तों यहां देखिए यहां अमरूत का पेर इसे ही हमने डेड़ वर्स पहले लगाया था और इसी दोस काफी अच्छी है और यहां पेर काफी बड़ा हो चुका है और दोस्तों अब देखिए इसमें फ्रोट कि अरे हैं यहां पर नार्यल का पेर लगा हुआ है और और इसे भी डेड़ वर्स ही हुए है लगाय हुए और इसकी जो पटियां वह בהummah बहुँत ही अच्छी लगती हैं कि पटियां बेहुभी अकरशित रगती है दोस्तों यह लगडाम का के आप दोस्तों ह Googla है यहां ल पर देख सकते हैं इसे लिटे से एक लगवी के सपोर्ट से बांधा गया है और इसका जो में ब्रांच है वह भी काफी लेगी सा है और उसे सीधा रखने के लिए ही सपोर्ट दिया गया है और यहां पर एक और आमका पेर लगा हुआ है दोस्तों देख सकते हैं अभी इसमें ग्रूट इस्टार्ट हुई है इसके जितने भी पहले के ब्रांच थे उसमें से अब देखे कितने सारे नए नए ब्रांच निकल र है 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 यहां एक और आमरित का पेर हैर दोस्तों इसे लगा हुए एक वाश्य ही हुए है और इसमें अब फ्रोड जाने भी इस्टार्ड हो गय देखें एक और कटल का प्लांट दुन प्लांट हमने एक साथ ही लगा थे लेकिन इसमें ज्यादा ग्रोव तभी नहीं हुई हैं और यह देखें हमारे हल्दी के प्लांट हल्दी जहां एक हर घरों में खाने का साथ बढ़ाती है वहीं दूसरी यहां ऑसथी गुणों से साथ ही यह कई रोगों से हमारा बचाव ही करता है दोस्तों करो ना के इस दौर में हल्दी कावक्यों बढ़ गया तो हमने सोचा क्यों न इस थोड़ी से जगह पर हल्दी लगा दें पर दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएए और मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेट आपी के साथ तब तक के लिए बाई हैपी गार्डिंग